Hello guys, once again welcome back my YouTube channel my A K classes. Guys आज जो हम वीडियो में बातें करने वाले हैं वो बातें करने वाले हैं character sketch of Franz. जैसे कि आप जानते हो जो क्वेश्चन है हमेशा से बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, इसलिए आज मैं वीडियो आपके सामने लेकर आया हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा बच्चों की रिक्वेस्ट थी कि character sketch of Franz के ऊपर एक वीडियो बनाएँ, तो इसलिए आज मैं वीडियो सामने लेकर आया हूँ। तो इसमें हम बात करने वाले हैं लॉन्ग क्वेश्चन की, जिसको हम स्टेप टू स्टेप समझने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले जो लोग अभी हमारे चैनल से नए जुड़े हैं सबसे पहले वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो स्टार्ट करते हैं class-12th NCERT lesson number 1, the last lesson, long question answer, character sketch of Franz. Start करते हैं इंट्रोडक्शन से। Franz was a young student of a school in a village of Alsace, district of France. मतलब फ्रेंच, जो फ्रेंच था वो एक युवा विद्यार्थी था, एक मतलब यंग कह सकते हो, जो कहाँ पे था, ऑफ ए स्कूल, एक स्कूल का। और वो स्कूल कहाँ पे था, in a village of Alsace, Alsace के गाँव में, डिस्ट्रिक्ट ऑफ फ्रांस, फ्रांस जिले के, मतलब फ्रांस डिस्ट्रिक्ट के एक उसमें गाँव था अल्सास में, जहाँ पर एक स्कूल था, तो उसी स्कूल का स्टूडेंट था Franz. He was the main character of the lesson and narrator also. जो फ्रेंच था वो इस लेसन का मुख्य कैरेक्टर है एंड कथावाचक भी है। Franz enjoyed spending much of his time outside. Franz जो था ज़्यादातर अपना समय बिताना कहाँ पर पसंद करता था, आउटसाइड। आउटसाइड मतलब स्कूल के बाहर, मतलब उसे क्लास के अंदर ज़्यादा पसंद नहीं होता था समय व्यतीत करना, इसलिए उसे ज़्यादा अच्छा किसके बाहर लगता था, अपनी क्लास के बाहर समय व्यतीत करना अच्छा लगता था। नेक्स्ट हेडिंग में पढ़ते हैं हिज टीचर, उसके अध्यापक। Mister M Hamel was his school teacher. Mister M Hamel उसके स्कूल के अध्यापक थे। He taught Franz in the school. जो मिस्टर एम हैमल थे वो स्कूल में फ्रेंच पढ़ाया करते थे। Mister Hamel was a hard task master. जो मिस्टर हैमल थे वो सख्त किस्म के टीचर थे, अध्यापक थे। ही पनिश्ड हिज स्टूडेंट्स, वो अपने विद्यार्थियों को सजा देते थे। When they did not complete their lessons, जब बच्चे उनका जो दिया हुआ जो कार्य होता था उसको पूरा नहीं किया करते थे, तभी जो एम हैमल थे वो उनको क्या दिया करते थे, सजा दिया करते थे। Franz was always dreadful, Franz हमेशा से डरा हुआ होता था या डरा हुआ रहता था। ऑफ मिस्टर हैमल्स रूलर, किस चीज से, मिस्टर हैमल के रूलर मतलब छड़ी से। एक लोहे की उनके पास छड़ी रहती थी जिससे हमेशा वो क्या रहता था, डरा हुआ रहता था।
ही थॉट दैट, वह सोचता था कि ही वुड बी पनिश्ड, कि उसको सजा मिलेगी। मतलब जब भी वो छड़ी को देखा करता था उसे ऐसा लगता था कि उसको सजा मिलेगी, जरूर मिलेगी। तो अपनी नेक्स्ट हेडिंग पर बढ़ते हैं, as a student. Franz was not a brilliant student, मतलब Franz जो था एक ब्रिलियंट स्टूडेंट नहीं था, मतलब अच्छा पढ़ने वाला वो स्टूडेंट नहीं था। He did not like his books, वह अपनी किताबों को भी पसंद नहीं किया करता था। हिज स्कूल, ना ही वो अपने स्कूल को पसंद किया करता था। एंड हिज टीचर्स, और ना ही वो अपने टीचर्स को पसंद किया करता था। But when he reach school, लेकिन जब वह स्कूल पहुँचा, जैसे ही वो अपने स्कूल पहुँचता है, एंड नोज दैट, और उसे पता चलता है कि आफ्टर ऑर्डर फ्रॉम बर्लिन, मतलब बर्लिन से आदेश आने के बाद, इट वॉज लास्ट डे, ये अंतिम दिन था, और मिस्टर हैमल, मिस्टर हैमल का, ही बिकेम क्वाइट, वह शांत हो गया। मतलब जैसे ही वो अपने स्कूल के अंदर एंट्री करता है उसे पता चलता है कि बर्लिन से आदेश आ चुके हैं, इसलिए जो मिस्टर हैमल का ये आज लास्ट दिन है, तो बिल्कुल शांत हो गया, मतलब उसे झटका सा लगा कि हो क्या गया है। ही फेल्ट सॉरी, उसे सॉरी महसूस होता, मतलब वो जो सॉरी महसूस करता है that he had refused learning French, कि उसने मना कर दिया था फ्रेंच जो भाषा थी उसको सीखने के लिए। उसे महसूस हुआ कि जब मिस्टर एम हैमल जो थे उसको सिखाया करते थे वो सीखा नहीं करता था, किसी न किसी बहाने से वो अपनी कक्षा के बाहर चला जाया करता था। He agreed with Mister Hamel about French, मतलब जब उसको एहसास हुआ कि जो है अब जो है मिस्टर एम हैमल आज लास्ट दिन है, जाने वाले हैं, तो उनको जो बातें थी एम हैमल की वो उन सबसे क्या था, सहमत था। तो guys next and last heading पर बढ़ते हैं अपनी conclusion. It was last lesson of Mister Hamel, ये मिस्टर हैमल का अंतिम पाठ था। He listen to Mister Hamel's last lesson, जो Franz था उसने मिस्टर हैमल के अंतिम पाठ को सुना। With keen attend, keen attend मतलब रुचि लेकर, एंड रेस्पेक्ट सम्मान के साथ। Who had spent years in the same school, जिसने व्यतीत किए हैं फोर्टी ईयर्स, चालीस साल, इन द सेम स्कूल। मतलब जो मिस्टर एम हैमल थे ये पिछले चालीस वर्ष से एक ही स्कूल में पढ़ा रहे थे। तो उस दिन जो अंतिम दिन था मिस्टर एम हैमल का, Franz ने बिल्कुल ध्यान से, बिल्कुल सम्मान के साथ उनको सुना।
तो गाइज ये था हमारा character sketch of Franz. मुझे उम्मीद है आपको पूरे अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। तो गाइज इसलिए हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करें। जितने भी आपके क्लासमेट्स हैं, फ्रेंड्स हैं, पड़ोसी हैं, सब तक इस वीडियो को ज़रूर शेयर ज़रूर करें। तो गाइज आज के लिए वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.